स्टूडेंट तो आज हम लोग डिटरमाइनर्स की कुछ एक्सरसाइज करने वाले हैं, ठीक है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमें क्या करना है? Fill in the blanks with suitable determiners. आपको डिटरमाइनर दिए जाएँगे, ठीक है? एग्जाम्पल दिए जा रहे हैं यहाँ पर कुछ, इनको कैसे फिल करना है आपको यहाँ पर देखना है। तो फर्स्ट आपका है is there dot dot milk for the child to drink. एक चीज़ बहुत अच्छी होती है, ठीक है, बहुत हेल्प करता है अगर आपको इसका मीन्स निकालना समझ में आ रहा है। तो यहाँ पर क्या कह रहा है, is there milk for the child to drink, क्या मिल्क है बच्चे के पीने के लिए। तो यहाँ पर कभी भी आप लोग क्या कह रहा है कि कुछ मिल्क है, यही तो पूछ रहा है, कोई पूछ रहा है, और आपको ये पता होना चाहिए जब भी हम इंट्रोगेटिव सेंटेंस या फिर निगेटिव सेंटेंस फिल करते हैं तो वहाँ पर जब कुछ का सेंट निकलता, सेंस निकलता है, then वहाँ पर हम सम या एनी फिल, फिल करते हैं। बट इंट्रोगेटिव और निगेटिव में हम हमेशा एनी का यूज़ करते हैं। तो हम यहाँ पर क्या फिल कर देंगे, एनी। ओके, यहाँ पर हो जाएगा एनी। तो is there any milk for the child to drink, क्या कुछ मिल्क है बच्चे के पीने के लिए, ठीक है। यहाँ पर सम नहीं फिल कर सकते, यहाँ पर क्या फिल हो जाएगा हमारा एनी, ठीक है। और नेक्स्ट एग्जाम्पल देखेंगे <clears throat> तो नेक्स्ट में दिया गया है हमारा how people were present in the meeting, ठीक है। तो अब यहाँ पर आपको बताना है कि, अ, पीपल हैं जो मीटिंग में प्रेजेंट है, तो यहाँ पर सेंस निकल रहा है कि हाउ, तो कैसे तो नहीं होगा, हाउ के साथ एक वर्ड यूज होता है, आपका डिटरमाइनर है मेनी। मेनी किस पर यूज करते हैं हम, काउंटेबल नाउन पर, और यहाँ पर पीपल क्या है हमारा काउंटेबल है, तो हम यहाँ पर फिल कर सकते हैं मेनी, ठीक है। हम यहाँ पर मेनी फिल कर देंगे। How many people were present in the meeting. Next example है आपका dot dot is not mine. यहाँ पर कोई चीज़ कह रहा है कि नहीं मेरी नहीं है, तो जब कोई, कोई भी, अ, सेंटेंस हो हमारा पोजीशन बताता है, ठीक है, अधिकार बताता है, then वहाँ पर हम क्या करते हैं पॉजेसिव डिटरमाइनर के यूज़ करते हैं, this that this source, ठीक है। तो यहाँ बुक है तो क्या हो जाएगा, this book is not mine, ठीक है, या फिर आप बोल सकते हो that book is not mine, ठीक है, आप दैट या this use कर सकते हैं। नेक्स्ट एग्जांपल देखेंगे तो आपका दिया गया है I have dot dot sort, sorry stories book, ठीक है। तो आपके पास स्टोरी बुक है, तो आप क्या बोल रहे हो कि आपके पास स्टोरी बुक है, तो आप यहाँ पर देखो आपने पढ़ा है, अ, एडजेक्टिव ऑफ नंबर जो होता है तो हमारा डिटरमाइनर होता है, ठीक है। आप देखते हो नंबर में आता है, कार्डिनल हो गया, ऑर्डिनल हो गया, हम यूज़ कर सकते हैं। आप यहाँ पर राइट कर सकते हो टू या फिर थ्री, कोई भी नंबर पर, या फिर आप राइट कर सकते हैं I have some story books, ठीक है। आप इनमें से कुछ भी राइट कर सकते हैं, टू के अलावा कोई भी नंबर राइट कर सकते हैं। नेक्स्ट में देखेंगे दिया गया I shall buy dot dot fruits from the market, ठीक है, मैं खरीदूंगा फ्रूट्स मार्केट से, ठीक है। तो यहाँ पर भी सेंस, सेंस लग रहा है कि हम क्या करेंगे, कुछ फ्रूट्स खरीदेंगे, सम फ्रूट्स फ्रॉम मार्केट। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस देखेंगे। तो please give dot dot food to the beggar. अब कोई कह रहा है कि भिखारी है तो उसको फूड देना है, ठीक है, तो क्या कहेगा, हाँ कि भिखारी है तो उसको थोड़ा सा फूड दे दो। सम का यूज आप यहाँ भी कर सकते हो, please give some food for the beggar, ठीक है, या फिर बोल सकते हो please give, uh, little food for the, uh, to the beggar, ठीक है। नेक्स्ट में एग्जांपल में कर सकते हैं। अब देखिए दिया गया सेवन्थ में you may take dot dot rice और कॉफ़ी। जब भी कभी आपको और मिल जाता है ना और वहाँ पर फिल करना होता है आपको, तो आप हमेशा ईदर और नीदर नॉर ये सेंस लगा के फिल करना होता है। तो कोई कह रहा है you may take, आप ले सकते हो राइस या फिर कॉफ़ी, तो आप एक चीज़ ले सकते हो, सेंस तो ये निकल रहा है ना, ठीक है। तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, ईदर, ईदर कर सकते हो। अगर आप चाहो तो आप नीदर भी कर सकते हैं, आप फिल कर सकते हैं नीदर, ठीक है। You may take neither rice और कॉफ़ी, आप नहीं ले सकते हैं कुछ भी, ना तो कॉफ़ी ले सकते हैं, ठीक है। और, अ, मतलब आ-, अगर यहाँ पर मे not हो जाता तो नीदर कर देना, आप लोग यहाँ पर क्या करोगे, ईदर, ठीक है। You may take either rice और कॉफ़ी, ठीक है। तो आप या फिर राइस ले सकते हैं या फिर <clears throat> coffee ले सकते हैं। नेक्स्ट में आपका दिया गया है there is dot dot hope of his success. तो यहाँ पर हम क्या यूज़ कर सकते हैं, there is some hope, ठीक है, सम बोल सकते हैं, ओके, आपने सम फिल कर सकते हैं आप। There is little hope, ठीक है, लिटिल तो बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है, थोड़ी सी आशा है कि उसकी सक्सेस हो सकती है, सफलता उसे मिल सकती है, ठीक है। <clears throat> आप ये भी बोल सकते हैं there is a lot, a lot भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, a lot, there is a lot या फिर there is lots hope, ठीक है, there is a lot of hope of his success, okay. तो यहाँ पर सुटेबल डिटरमाइनर्स आपको फिल करना है, जरूरी नहीं होता कि एक ही सुटेबल हो, ठीक है। आप यहाँ पर फिल कर सकते हो there is much hope of his success, okay, but हाँ होप है तो आप मेनी नहीं फिल कर सकते, ओके, अनकाउंटेबल है। नेक्स्ट में आप देखेंगे तो दिया गया है dot dot of ten girls was given reward. यहाँ पर टेन गर्ल्स हैं जिनको रिवॉर्ड दिया गया है, तो आपने डिटरमाइनर पढ़ा है डिस्ट्रीब्यूटिव, ठीक है, ईच एंड एवरी, तो आप यहाँ पर क्या फिल कर सकते हैं, ईच, ईच, एवरी नहीं फिल करेंगे because यहाँ पर लिमिटेशन दी गई है। आप लोगों ने पढ़ा है ईच एंड एवरी का यूज, जब हम एवरी फिल करते हैं then वहाँ पर लिमिटेशन नहीं होती है, ठीक है, कोई भी हो सकता है, प्रत्येक, ईच मीन्स भी प्रत्येक होता है, बट यहाँ पर लिमिटेशन होती है, ठीक है। तो हमें यहाँ पर पता है कि टेन गर्ल्स हैं, then हम यहाँ पर ईच फिल कर देंगे, ओके। नेक्स्ट एग्जाम्पल आता है तो दिया गया है four women were standing in dot dot. अब यहाँ पर भी फोर वुमेन हैं जो कि खड़ी हैं, ठीक है।
इन नेक्स्ट रो भी बोल सकते हो, ठीक है, इन लास्ट रो भी बोल सकते हो, इन ईच रो भी बोल सकते हैं, ठीक है, ईच, एवरी नहीं बोलेंगे, ठीक है, <clears throat> ईच बोल देंगे। Four women were standing in each row, ठीक है, ये हो सकता है, और एवरी नहीं करेंगे बिकॉज इट इज़ लिमिटिंग, यहाँ पर लिमिट बता रहा है। नेक्स्ट है आपका dot dot house was decorated with lights, यहाँ पर आपको फिल करना है डिटरमाइन। देन यहाँ पर आप कर सकते हो दैट हाउस, ठीक है, that house was decorated with lights, ठीक है। नेक्स्ट एग्जांपल देखेंगे तो दिया गया है हमारा child was given a chocolate, ठीक है, तो अब यहाँ पर आपको फिल करना है, ठीक है, तो अब यहाँ पर आप कर सकते हो ईच चाइल्ड, ठीक है, each child was given a chocolate, ठीक है, आप यहाँ पर कर सक-, कर सकते हो each child was given chocolate, और आप अगर करना चाहो तो ऊपर वाले पर कर सकते हैं every house was decorated with light. क्यों? क्योंकि जैसे दिवाली होती है तो बहुत सारे, मतलब एवरी वहाँ पर आ जाता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर लिमिट नहीं होती है, सारे के सारे घर लाइट से डेकोरेट किया जाता है। अभी अभी दिवाली निकल भी जा चुकी है। नेक्स्ट में दिया गया है child was given a chocolate, तो यहाँ हम यहाँ पर सेंस लग रहा है कि नहीं, हाँ प्रत्येक बच्चे को तो नहीं दिया जा सकता, तो, अ, मतलब कि सारा जो एवरी नहीं हो सकता बट ईच हो सकते हैं, हाँ लिमिट में दिया जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका dot dot shops were closed, ठीक है, मतलब कि शॉप्स हैं जो क्लोज हो गई हैं, तो अगर दो हैं तो आप बोल सकते हो बोथ, ठीक है, बोथ आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, बोथ शॉप्स वर क्लोज्ड, ठीक है। और अगर आप करना चाहें तो नेक्स्ट एग्जांपल देखें, दिया गया है of the shops was open, तो यहाँ पर क्या कर सकते हैं नाइदर, क्योंकि सारी की सारी क्या हो गई हैं, क्लोज हो चुकी हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, neither shops, neither the shops was open, कोई भी शॉप नहीं है जो कि ओपन हो, ठीक है, नाइदर मीन्स क्या होता है, कोई भी नहीं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है आपका we don't dot dot have dot dot sugar left in this pot. तो आप यहाँ पर देखो, यहाँ पर दिया गया एक चीज़ तो आप कर सकते हैं कि आपने पढ़ा है कि अगर निगेटिव सेंटेंस निकलता है तो हम क्या कर सकते हैं, एनी का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। We don't have any sugar left in this pot, या फिर आप लोग यहाँ पर कर सकते हो मच, ठीक है, we don't have much sugar left in this pot, आप ये यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है आपका the dot information is precious, ठीक है, तो आप बोल सकते हो यहाँ पर दिस इंफॉर्मेशन, ठीक है, दिस इंफॉर्मेशन इज प्रेशस, ठीक है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है आपका I have dot dot shoes in my cupboard, कहता है मेरे कबर्ड में शूज़ हैं, मैं कुछ रखता हूँ, तो कुछ का आप लोग नंबर दे सकते हो, जैसे, अ, टू पेयर ऑफ, ठीक है, थ्री पेयर ऑफ, ठीक है, आप लोग यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। I have two pair of shoes, ठीक है, इन माई कबर्ड, ठीक है, या फिर I have some shoes in my cupboard. Next example है आपका she stood dot dot in her class, तो वो खड़ी होती है, ठीक है, स्टूड इन हर फर्स्ट, तो आप लोग यहाँ पर यूज़ कर सकते हो फर्स्ट, ठीक है, और यहाँ पर सेकंड भी यूज़ कर सकते हो। आप कोई भी यहाँ पर ऑर्डिनल नंबर यूज़ कर सकते हैं। कॉर्डिनल मतलब काउंटिंग होता है, ऑर्डिनल मतलब फर्स्ट सेकंड थर्ड, ठीक है। तो she stood last in her class, ये भी कर सकते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है आपका the dot book is not mine, तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, this book is not mine. Next example आपका दिया गया है of them had to carry their own bags, तो यहाँ पर आप लोग यूज़ कर सकते हैं नीदर, ठीक है, नीदर, ओके, या फिर बोथ, मतलब उनमें से दोनों के दोनों अपना बैग ले जा सकते हैं या फिर कोई भी नहीं ले जा सकता। तो ये आप लोगों ने ट्वेंटी एग्जाम्पल किए हैं, यहाँ से आपको आइडिया लग जाता है कि कैसे क्वेश्चन डिटरमाइनर में आते हैं और आपको कैसे फिल करना है। आपको सेंस लगाना है और वहाँ पर सुटेबल डिटरमाइनर फिल कर देना है। ज़रूरी नहीं है कि डिटरमाइनर एक ही वहाँ पर सुटेबल हो, ठीक है, एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं।